Good morning students. Today I am going to tell you how to make a revision register for SA2 exam. So take this kind of register. आपको SA2 के रिवीजन के लिए इस टाइप का एक रजिस्टर लेना है जिसमें नियरली इसमें अराउंड 284 पेजेस हैं। आप 300 पेजेस समथिंग का एक रजिस्टर बना लें, 300 या 350 पेजेस इस टाइप का एक रजिस्टर ले लें। और फिर आपको क्या करना है कि इसी रजिस्टर में सिक्स जो सब्जेक्ट्स हैं, सिक्स या सेवन सब्जेक्ट्स हैं, उनके लिए आप पार्टीशन कर लें। हर उसके लिए आप करीब थर्टी या थर्टी फाइव पेजेस, इतने पेजेस आप छोड़ लें और छोड़ छोड़ के पेजेस को डिवाइड कर लें। जैसे फर्स्ट आपका जैसे इतने पेजेस हो गए आपके साइंस के लिए, तो इतने आप साइंस के लिए छोड़ दें। फिर आप इस पेज को ऐसे फोल्ड कर लें और यहाँ पे दूसरा सब्जेक्ट का नेम लिख लें, एसएसटी लिख लें। तो फिर एसएसटी के लिए आप थोड़े बहुत पेजेस छोड़ दें, इतने थर्टी या थर्टी फाइव पेजेस काउंट करके फिर नेक्स्ट पेज को ऐसे फोल्ड कर लें और यहाँ पे मैथ्स लिख लें। तो ऐसे सबके लिए आप ऐसे ऐसे डिवाइड कर लें और फिर आपको जिस भी सब्जेक्ट का जो भी रिवीजन मिलता है वो आप उसके पोर्शन में लिखते जाएं। तो इससे आपका जो सारा रिवीजन है वो एक जगह पर रहेगा और आपके एक ही रजिस्टर में ऑल सब्जेक्ट का रिवीजन हो जाएगा। तो अभी तो आप इसी में करें और फिर जब रिवीजन ज़्यादा हो जाएगा और आपका अगर कोई पोर्शन भर जाता है या ये जगह फिल हो जाती है और फिर दूसरा सब्जेक्ट आ जाता है, तो उसके लिए फिर आप बाद में अगर आपकी सी डब्ल्यू कॉपी में स्पेस बचा हुआ है तो आप उसमें फिर अपना रिवीजन कंटिन्यू कर सकते हैं, या फिर आपके जैसे किसी दूसरे रजिस्टर है या कोई दूसरी कॉपी है उसमें आप फिर अलग से उसका रिवीजन लिख सकते हैं। लेकिन अभी स्टार्टिंग में तो आपको एक रजिस्टर बनाना है, उसमें सारे सब्जेक्ट्स का ऐसे पोर्शन करके उनके सब्जेक्ट्स के नेम लिख के इस टाइप का आपको रजिस्टर बनाना है। और अभी जब आप कॉपीज चेक करवाने के लिए आएंगे तो उसमें आपको ये रिवीजन रजिस्टर भी लेके आना है और आपको ये रिवीजन भी पूरा रिवीजन वर्क चेक कराना है। ओके, और अगर आपको कुछ डाउट हो तो आप फिर मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपको रजिस्टर बनाने में या फिर रिवीजन कैसे क्या करना है उसमें कुछ डाउट है तो वो आप मुझसे क्लियर कर सकते हैं। Okay, thank you, have a nice day.